Sarkari Aadmi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है आपका। Exservicemen vacancies, exservicemen dependent vacancies तथा रिलेशनशिप भर्ती के बारे में टोटल जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ताकि लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट से हम आपको अवगत करा सकें। दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो के थंबनेल में देख चुके हैं, आज इस वीडियो के अंदर सीजीएल, SSC CGL में जो Exservicemen का रिजर्वेशन होता है और अन्य जो बेनिफिट यहाँ पर उनको दी जाती हैं उनके बारे में चर्चा करने वाले हैं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी इनके बारे में जान सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा वक्त ना गंवाते हुए आज की हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने प्रत्येक वर्ष की तरह SSC CGL का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसे अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 25 नवंबर रखी गई है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको Exservicemen को क्या-क्या बेनिफिट मिलेंगे सीजीएल के अंदर वो हम बताने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों, इससे पहले भी हमने आपको वीडियो के माध्यम से बताया था कि सरकारी नौकरियों में Exservicemen रिजर्वेशन मिलता है, लेकिन SSC CGL में अलग-अलग ग्रुप की अलग-अलग पोस्ट होती हैं। सभी पोस्ट में डिफेंस से रिटायर्ड पर्सन को रिजर्वेशन कोटे का फायदा नहीं मिलता है। केवल ग्रुप सी की पोस्ट में डिफेंस पर्सन को 10% रिजर्वेशन दिया जाता है। अब बात करते हैं उन पोस्ट की जिसमें Exservicemen रिजर्वेशन प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही आपको ये भी बताएँगे कि वो पोस्ट 7thpaycommission के अनुसार कौन सी पे बैंड में आती है। तो देख पा रहे हैं आप, ये है हमारी टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जिसमें यहाँ पर Exservicemen को रिजर्वेशन मिलता है। सबसे पहली पोस्ट है inspector of income tax, pay band है चवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ, पे लेवल 7 की पोस्ट है। सेकंड पोस्ट देख पा रहे होंगे आप, ऑडिटर की पोस्ट है जो पे बैंड उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ, पे बैंड, अ, लेवल यहाँ पर 5 है। उसके बाद यहाँ पर अकाउंटेंट एंड जूनियर अकाउंटेंट की पोस्ट है उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ, इसकी पे बैंड है, लेवल 5 की पोस्ट है। सीनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की पोस्ट जो कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ पे बैंड के बीच में आती है, लेवल 4 की पोस्ट है। आगे लेवल 4 की, अ, तीन और पोस्ट हैं, अपर डिवीजन क्लर्क की, टैक्स असिस्टेंट की, सब इंस्पेक्टर की पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ की लेवल 4 की पोस्ट है। इन सभी में यहाँ पर, आ, Exservicemen को रिजर्वेशन दिया जाएगा। ऊपर जितने भी पोस्ट हमने आपको बताई हैं, ग्रुप सी की पोस्ट है जिसमें रिटायर्ड डिफेंस पर्सन को 10% रिजर्वेशन यहाँ पर मिलता है। जानकारी के लिए बता दें कि, आ, ये जो पोस्ट है अलग-अलग डिपार्टमेंट में होती हैं। उदाहरण के तौर पर टैक्स असिस्टेंट सीबीडीटी और सीबीआईसी दोनों डिपार्टमेंट में होती है, इसलिए इन सभी पोस्ट में Exservicemen को रिजर्वेशन मिलता है, चाहे वो किसी भी मिनिस्ट्री में हो। इसके अतिरिक्त भी Exservicemen को अन्य बेनिफिट यहाँ पर मिलते हैं। इसमें एक प्रमुख है आयु सीमा में छूट। इसमें कुछ पोस्ट के लिए अधिकतम आयु 30 वर्ष है तथा कुछ पोस्ट के लिए यहाँ पर 27 वर्ष है। डिफेंस पर्सन को आयु सीमा में 3 वर्ष की छूट यहाँ पर दी गई है। अब डिफेंस पर्सन की आयु निकालने के लिए आपको करना क्या होगा, उनकी वर्तमान आयु में से आपकी सर्विस निकाल दी जाती है, उसके बाद जो आयु बचती है वह उसकी आयु सीमा मानी जाती है। उदाहरण के तौर पर यदि Exservicemen की वर्तमान आयु 40 वर्ष है उसने कुल 20 वर्ष की सर्विस की है तो 40 माइनस बीस, बीस वर्ष मानी जाएगी। तीन वर्ष की छूट से मतलब है यदि किसी पोस्ट की अधिकतम आयु सीमा 30 वर्ष है तो Exservicemen के लिए अधिकतम आयु सीमा 33 वर्ष होगी। अब बात करते हैं उन सवालों की जो हमें यहाँ पर Exservicemen से बार बार पूछे जा रहे हैं। क्या सर्विंग डिफेंस पर्सन जो रिटायर होने वाले हैं SSC CGL के लिए अप्लाई कर सकते हैं? तो डिफेंस सर्विंग सोल्जर जो सर्विस पूरी करके 25 नवंबर 2020 से पहले रिटायर होने वाले हैं वो SSC CGL के लिए Exservicemen कोटा के तहत अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए सर्विंग डिफेंस पर्सन को अपने कमांडिंग ऑफिसर से एक सर्टिफिकेट लेना होगा। सर्टिफिकेट की कॉपी जो है इस, इस तरह है, आप देख पा रहे हैं, ये, ये कॉपी आपको यहाँ पर निकालनी होगी। अब Exservicemen को SSC CGL में अप्लाई करते समय एप्लीकेशन फ़ीस में कितनी छूट मिलती है? तो CGL की एप्लीकेशन फ़ीस केवल हंड्रेड रुपये होती है, लेकिन Exservicemen को एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी होती है, यानी डिफेंस रिटायर पर्सन की एप्लीकेशन फ़ीस जीरो होती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, Exservicemen को एजुकेशन क्वालिफिकेशन में कितनी छूट मिलती है? तो ग्रुप बी और ग्रुप सी की पोस्ट के लिए मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन है, जिसमें केवल ग्रुप सी पोस्ट में डिफेंस पर्सन को रिजर्वेशन मिलता है। Exservicemen जिसमें डिफेंस फोर्सेज में कम से कम पंद्रह वर्ष की सर्विस की है तथा उसके पास इंडियन आर्मी स्पेशलिस्ट स्पेशल यहाँ पर सर्टिफिकेट ऑफ एजुकेशन है या एयरफोर्स या नेवी का समान सर्टिफिकेट है तो वो ग्रुप सी पोस्ट के लिए योग्य है। यानी मैट्रिक पास Exservicemen जिनके पास कम से कम पंद्रह वर्ष की सर्विस हो और उनके पास स्पेशल सर्टिफिकेट हो, वे SSC CGL ग्रेजुएट के समान कंसीडर किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, क्या Exservicemen रिजर्वेशन कोटे के तहत एक जॉब पाने के बाद भी SSC CGL में रिजर्वेशन प्राप्त कर सकते हैं? तो सेंट्रल गवर्नमेंट में ग्रुप सी ग्रुप डी की जॉब ईएसएम कोटा के तहत प्राप्त करने के बाद Exservicemen दोबारा रिजर्वेशन बेनिफिट प्राप्त करने के योग्य नहीं है। लेकिन यदि Exservicemen सिविल जॉब ज्वाइन करने के तुरंत बाद अपने एम्प्लॉयर को उसके द्वारा अप्लाई की गई अन्य जॉब एप्लीकेशन की डिटेल दे देता है तो वह रिजर्वेशन के लिए एलिजिबल है और इसके लिए आप government order three six zero three four slash one slash two zero one four इसको चेक कर सकते हैं, जो कि चौदह आठ दो हज़ार चौदह को डी ओ पी टी के द्वारा सर्कुलर के थ्रू इश्यू किया गया था। परंतु जॉब ज्वाइन करने के बाद अप्लाई की गई एप्लीकेशन में इस ई एस एम रिजर्वेशन प्राप्त नहीं कर सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, क्या Exservicemen के डिपेंडेंट को भी ई एस एम रिजर्वेशन कोटे के फ़ायदा मिलता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन का जवाब है जी नहीं, Exservicemen रिजर्वेशन के तहत केवल Exservicemen ही अप्लाई कर सकते हैं। ई एस एम के डिपेंडेंट को SSC CGL में ई एस एम कोटे बेनिफिट यहाँ पर नहीं दिया जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, क्या medical board out defence person जिसे पेंशन नहीं मिल रही है वो Exservicemen कोटे के तहत अप्लाई कर सकता है? तो जी हाँ, बिल्कुल। कोई भी डिफेंस पर्सन या रिक्रूट जो डिफेंस फोर्स से मेडिकल बोर्ड आउट हुआ है और डिसेबिलिटी पेंशन प्राप्त कर रहा है वह ई एस एम रिजर्वेशन के तहत SSC CGL के लिए अप्लाई कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है, क्या Exservicemen ग्रुप बी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं?
तो जी हाँ, E S M S S C C G L के ग्रुप बी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, परंतु ग्रुप बी पोस्ट में Exservicemen के लिए अलग से रिजर्व वैकेंसी नहीं रहती है। उसे केवल आयु सीमा में छूट मिलती है तथा एजुकेशन क्वालिफिकेशन में कोई छूट नहीं दी जाती है। नेक्स्ट है यहाँ पर, क्या SSC CGL में पोस्टिंग एक ही जगह रहती है? तो जी नहीं, सीजीएल पैन इंडिया सर्विस है, इसलिए इसमें पोस्टिंग भारत में कहीं भी हो सकती है। तो दोस्तों ये थी Exservicemen रिजर्वेशन in SSC CGL की पूरी जानकारी। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि आपको E S M रिजर्वेशन in SSC CGL से संबंधित अन्य कोई भी जानकारी चाहें तो आप यहाँ पर कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, फेसबुक व्हाट्सएप पर भी इसको शेयर करें ताकि डिफेंस पर्सन अपने अधिकारों के बारे में रूबरू हो सकें। रेगुलर डिफेंस वेलफेयर न्यूज़ प्राप्त करते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।